नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अभिव्यक्ति IAS के इस प्लेटफॉर्म पर। आप इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से प्री, मेंस और इंटरव्यू और फाइनल सिलेक्शन की तैयारी कर सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, चलिए मैं आपको अपना परिचय देता हूँ। मैं sunil abhivyakti सर के उन स्टूडेंटों में से हूँ जो लगातार प्री, मेंस, इंटरव्यू दिए हैं और फाइनल सिलेक्शन लिए हैं। इस पद्धति में एक गुरुकुल पद्धति के माध्यम से हमने पढ़ाई की थी और उसके सारे अनुभव मैं आपके साथ भी शेयर करूंगा, प्री में, मेंस में, इंटरव्यू में, ताकि आप भी इस पद्धति की जो पढ़ाई थी उसके अनुभवों से अपने प्री, मेंस, इंटरव्यू और फाइनल सिलेक्शन की तैयारी कर सकें। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि हमारे बीच में हम 15 स्टूडेंट थे जो लगातार प्री निकाल रहे थे और प्री निकालने के लिए बहुत ही कम कंटेंट, कम का मतलब यहाँ मात्रा से है, रिच के मामले में, रिचनेस के मामले में ये बहुत ही अच्छा कंटेंट था। उसके बाद मेंस की तैयारी हम लोग करते थे और आप विश्वास करिए 15 लोगों में एक ऐसी खासियत थी जो उस समय नया-नया मेंस जब लॉन्च हुआ था, मेंस की परीक्षा में पेपर जो है तैयार करने थे, पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 और पेपर 4, और ऐसे इन पेपरों में इतने आशातीत नंबर हमने प्राप्त किए, अप्रत्याशित, जिसमें हमें सोच ही नहीं पाए थे। जैसे ऐसे में बहुत अच्छे नंबर सभी को मिले, इथिक्स में बहुत अच्छे नंबर मिले, पेपर 1 जिसको कहते थे पेपर 1 और पेपर 2 में नंबर नहीं मिलते, और पेपर 2 और पेपर 1 में बहुत अच्छे नंबरों के साथ बच्चे पास हुए। ये ऐसा क्यों हो पाया? ये इसलिए हो पाया कि जो सर का एनवायरनमेंट था वहाँ 15 बच्चों का, वो पूरे दिन उसी जगह पर रहना और वहीं से तैयारी करना, और उसका गाइडेंस हमें इतना अच्छा मिला कि हम सब लोग कहीं ना कहीं सेलेक्ट हुए। तो मैं अपने सारे अनुभवों को लेकर, उस गुरुकुल पद्धति के अनुभवों को लेकर आपके बीच आया हूँ। और भौतिक भूगोल, भौतिक भूगोल मैं कहता हूँ पूरे भूगोल की बात, जहाँ पर आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। और ये दिक्कत इस लेवल की मैं आपको बता दूं, चाहे इंडिया का कोई भी एग्जाम हो जिसमें ज्योग्राफी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसमें आप कभी मात नहीं खाएंगे और ना ही आपको कभी निराशा मिलेगी, चाहे वो upsc हो, पीएचडी लेवल के आपके क्वेश्चंस क्यों ना हो। इसी संदर्भ में हम फिजिकल ज्योग्राफी का एक पार्ट यानी कि वायुमंडल को पढ़ने जा रहे हैं और ये वायुमंडल UPSC के पैटर्न के अनुसार हमें क्या सोचना है और कैसे हमें थिंकिंग करनी है कि कोई टॉपिक जब पढ़ रहे हैं तो उसमें किन किन बातों का ध्यान रखें। उन सभी बातों के साथ मैं आपके साथ ये अनुभव के साथ एक चीज़ें शेयर करूंगा, साझा करूंगा कि हमें जब वायुमंडल पढ़ना है तो कैसे हमें सोचना है, UPSC का दायरा कहाँ तक है और वो हमसे क्या चाहती है। तो चलिए इसी सभी आशाओं के साथ कि इस वर्तमान समय में जो आई वैकेंसी जो आपके अंदर दुगनी ऊर्जा भरेगी और उसके साथ उन ऊर्जा को हम सही दिशा में लगाएं, तो अभिव्यक्ति IAS के साथ आप जुड़िए और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। तो बात मुझे याद आ रही है क्या कि ज़िंदगी में मौका एक बार सबको ज़रूर मिलता है और ये मौका UPSC ने इस बार उन सभी छात्रों को दिया है जो अपनी परीक्षा को लेकर सीरियस हैं। UPSC के इतिहास को अगर आप देखेंगे तो कई बार आपको ये लगेगा कि ये वैकेंसियों की निराशा की वजह से आपने मन से पढ़ाई नहीं की, और इतिहास ये बताता है कि बहुत ही कम ऐसे ईयर रहे हैं जहां पर एक हज़ार से अधिक वैकेंसी आई हैं। इसी आशा के साथ कि नए बच्चे इसमें सेलेक्ट होंगे, प्री क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद मेंस और इंटरव्यू की पूरी तैयारी हमारे साथ भी करेंगे। इसी श्रृंखला में sunil abhivyakti सर के द्वारा इस चैनल पर अभिव्यक्ति IAS पर बहुत ही महत्वपूर्ण जीएस की लगभग 100 से 120 क्लासेस, जो प्रत्येक क्लास लगभग डेढ़ घंटे की होगी, उन सब क्लासेस में UPSC के द्वारा कोर सामाजिक अध्ययन से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन सबको एक ऐसे फ्रेम में ढाला गया है कि जहां से आपकी तैयारी बिल्कुल निश्चित रूप से एक अच्छे गाइडेंस में आगे जाएगी। और आप विश्वास करिए कि ये जो जीएस के टॉपिक्स की क्लासेस यहाँ जो मिलेंगी आपको डायरेक्ट क्वेश्चन UPSC में भी देखने को मिलेंगे। उसी संदर्भ में मुझे जो कार्य मिला है वो ज्योग्राफी का मिला है और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ज्योग्राफी में आप कभी किसी भी स्टूडेंट से मात नहीं खाएंगे और कभी एग्जाम में आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। और आज इसी संदर्भ में हम वायुमंडल को पढ़ेंगे, वायुमंडल की संरचना और उसमें आने वाली कितनी परतें हैं, लेयर्स हैं, उनको देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपका पुनः स्वागत करता हूं इस आधार पे कि आप जो वैकेंसी आई हैं उनके साथ ऊर्जा के साथ आप लगिए और इस बार अपना फाइनल सिलेक्शन हमारे साथ लीजिए। चलिए चलते हैं, कुछ पैटर्न को देखते हैं कि जो पिछले 11 वर्षों में 2013 से 2023 के बीच जो ज्योग्राफी भूगोल से क्वेश्चन पूछे गए उनका पैटर्न क्या रहा है। क्या ये भूगोल ज्योग्राफी सब्जेक्ट वास्तव में इतना महत्वपूर्ण है जिसके लिए हमें इतनी इसकी पढ़ाई करनी है? बिल्कुल हाँ। अगर आप पैटर्न को देखेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ये 10 से 12% तक के मार्क्स इस सब्जेक्ट से आप ले सकते हैं। 2023 की अगर बात करें तो 7 क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे डायरेक्ट। इनडायरेक्ट क्वेश्चन जो करंट अफेयर के साथ एनवायरनमेंट से मिलते हैं, अगर उनको जोड़ लिया जाए तो ये संख्या 15 से 20 बैठती है। 2022 में कम क्वेश्चन जो केवल कोर ज्योग्राफी की बात हो रही है, यहाँ एनवायरनमेंट को भी अलग रखा हुआ है, 4 क्वेश्चन पूछे गए। 2021 में 11, इस प्रकार से अगर चलेंगे 20 में जो है 10, 19 में 14, इस तरीके से अगर आप देखोगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस जो है हर साल पूछे जा रहे हैं। 10, 12, 5, 5, 7, 4। अगर आप एवरेज निकालेंगे ना तो 6 से 8 क्वेश्चन प्रत्येक साल यहाँ से पूछे जा रहे हैं जो ज्योग्राफी का कोर एरिया है। तो इन्हीं संदर्भ में हम जो इस चैनल पर कोर एरिया से क्वेश्चन जहाँ से पूछे गए हैं या पूछे जाने की संभावना है उन सबको तैयार करेंगे और एक एक करके तैयार करेंगे। और चलते हैं अब आगे वाले चीज़ पर कि हमें जो ज्योग्राफी में आउटलाइन मिली है या sunil abhivyakti सर के द्वारा जो ज्योग्राफी की एक आउटलाइन तैयार की गई है जिसमें इंडिया एंड इट्स ज्योग्राफी के फिजिकल स्ट्रक्चर को शामिल किया गया है, एग्रीकल्चर के क्वेश्चंस को शामिल किया गया है, क्लाइमेटोलॉजी के बेसिक्स टर्म्स और उससे संबंधित जो upsc लेवल तक की बातें हैं उन सबको इसमें पढ़ा जाएगा। उसके बाद नेचुरल डिजास्टर की बात हो रही है और ओशनोग्राफी। इसका मतलब ये है कि कुछ क्लासेस के माध्यम से आपको ये पक्का तय हो जाएगा कि ज्योग्राफी के कोर एरिया से क्वेश्चन आएगा, आपका छूटेगा नहीं। इसी आशा के साथ चलते हैं हम आज के अपने नए टॉपिक पर। लेट्स गो और स्टार्ट करते हैं हमारे साथ। चलिए सबसे पहले एटमॉस्फेयर, जलवायु, वायुमंडल की बात हम करेंगे। परिभाषा हम सबसे पहले इसकी देखते हैं, ठीक है ना। तो पृथ्वी के चारों ओर गंधहीन, रंगहीन और स्वादहीन पारदर्शी गैसों का एक मिश्रण। वस्तुतः हम ये कह सकते हैं कि जो वायुमंडल है पृथ्वी के चारों ओर परतों के रूप में फैला है और ये परत जो है रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन है और एक कई किलोमीटर, ये परतों की अगर मोटाई की बात की जाए तो कई किलोमीटर तक फैली हैं। और इसी आवरण को क्या कहते हैं हम? वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडल में मुख्यतः क्या है? गैसों का मिश्रण है ना। तो गैसों का जो मिश्रण है, गैस एक नहीं, जिसमें गैस तो शामिल है ही, इसके बाद जलवाष्प, जलवाष्प, धूल के कण जिनको हम कहते हैं धूल कण, इसके साथ ही एरोसॉल, तो ये सारे इसमें शामिल होते हैं। और इन्हीं का एक आवरण जो कई किलोमीटर तक फैला है, क्या कहलाता है? वायुमंडल। वस्तुतः पृथ्वी के चारों ओर ये वायुमंडल फैला है, उसका मेन रीजन जो है, जो पृथ्वी के साथ जुड़ाव का है, वो है उसका गुरुत्वाकर्षण। गुरुत्वाकर्षण की शक्ति के साथ ये पृथ्वी के चारों ओर एक बाह्य आवरण लगा हुआ है जो गैसों का है, और ये जो वायुमंडल है वो एक विशाल आवरण के रूप में कई सौ किलोमीटर फैला है। तो अभी हमने परिभाषा देखी, आगे इसको देखते हैं कि इसकी और क्या विशेषताएं हैं। यह सौर विकिरण के लिए, जो सौर विकिरण की लघु तरंगें होती हैं उनके लिए पारदर्शी है। मतलब ये जो गैसों का आवरण है, ऊपर से आने वाली सौर विकिरण के लिए तो ये पारदर्शी है, और पृथ्वी के द्वारा जो पार्थिव विकिरण भेजा जाएगा, यानी कि जो परावर्तित होकर विकिरण जाएगा, उसके लिए ये अपारदर्शी है। अब सवाल उठता है ऐसा क्यों? आखिर रीजन तो upsc पूछेगा आपसे कि ऐसा क्यों? तो लघु तरंगों की आवृत्ति अधिक होती है, और लघु तरंगों की आवृत्ति अगर अधिक है तो निश्चित है कि उनकी स्पीड भी क्या होगी, तेज होगी, तीव्र गति से आएंगी। और जो कोई तीव्र गति से आएगी तो वो निश्चित रूप से वायुमंडल को भेदते हुए पृथ्वी पर पहुंचेगी। जैसे ही ये पृथ्वी पर पहुंचती हैं, ये बन जाती हैं दीर्घ तरंग। दीर्घ तरंग की आवृत्ति क्या है, कम है, और आवृत्ति कम, स्पीड भी कम, और वायुमंडल तो कई सौ किलोमीटर तक फैला है, अब इसको ये पार नहीं जाने देगा। इसीलिए हम क्या कहते हैं, सौर विकिरण की लघु तरंगों के लिए तो ये पारदर्शी है, लेकिन पृथ्वी के द्वारा जो पार्थिव विकिरण भेजा जाता है दीर्घ तरंग के रूप में, उसके लिए क्या है, ये अपारदर्शी। तो बात आपको समझ में आई होगी। यहां से एक रीजन निकल के आता है, जो रीजन मैंने आपको बताया, और upsc यहां से पूछ सकता है। इस प्रकार ये ऊष्मा को लेकर पृथ्वी पर क्या करता है, कैसे, जब ये तरंगे नीचे आई, लघु तरंग और दीर्घ तरंग ऊपर जाने से रोक ली गई, तो एक जो है क्या है, टेम्परेचर मेंटेन करेगा, तापमान को मेंटेन करेगा। पृथ्वी पर जीवन जीने के लिए एक निश्चित तापमान की आवश्यकता है, और वो तापमान है 15 डिग्री सेल्सियस। 15 डिग्री सेल्सियस तापमान को बनाने के लिए नेचुरल प्रोसेस है, और यहाँ पर पृथ्वी के जीवधारी आराम से अपना एक जीवन यापन कर सकते हैं। लेकिन समस्या तब आती है जब पृथ्वी के जीवधारी इस टेम्परेचर को बिगाड़ने लगते हैं, और ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट जो होता है वो बढ़ने लगता है। इसको भी हम समझेंगे आगे, लेकिन फिलहाल हम चल रहे थे वायुमंडल। तो वायुमंडल की एक विशेषता क्या है, ये है कि ये लघु तरंगों के लिए पारदर्शी और दीर्घ तरंगों के लिए अपारदर्शी है और जीवन जीने के लिए ये वायुमंडल पृथ्वी पर 15 डिग्री सेल्सियस के लिए एक आदर्श स्थिति उपलब्ध कराता है। चलिए आगे, अब इसको हम एक डायग्राम से समझ सकते हैं। मा ये सन है, सन के द्वारा विकिरण के रूप में क्या है, सूर्यातप हमें प्राप्त हुआ और ये सूर्यातप जो प्राप्त हो रहा है ये लघु तरंग के रूप में है, अभी आपको हमने बताया। ये अगर लघु तरंग के रूप में है तो इसकी आवृत्ति जो है अधिक होगी। आवृत्ति अगर इसकी अधिक है तो निश्चित रूप से जो स्पीड जिसकी होगी और स्पीड क्या है ज़्यादा होगी, और ये वायुमंडल को चीरता हुआ पृथ्वी पर पहुंच जाएगा। पृथ्वी पर जब ये पहुंचा तो यहां से जो पार्थिव विकिरण जा रहा है ये पार्थिव विकिरण दीर्घ तरंग के रूप में होगा। किसमें होगा? दीर्घ तरंग के रूप में। दीर्घ तरंग जो होगी उसकी आवृत्ति कम होगी, आवृत्ति कम होगी तो स्पीड निश्चित रूप से क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जब स्पीड कम हो जाएगी तो पृथ्वी का वायुमंडल तो कई किलोमीटर तक फैला है, इसको रोक लेगा और ये फिर ऐसे घूम के पृथ्वी के आवरण में क्या है, तापमान में वृद्धि करेंगी। और ये तापमान अगर आदर्श स्थिति में चलेगा तो 15 डिग्री सेल्सियस बना रहेगा। लेकिन होता क्या है, हमने लैंड यूज चेंज कर दिया, हमने भूमि के पैटर्न को ही बदल दिया, हमने एग्रीकल्चर के क्रॉप पैटर्न को बदल दिया, हमने लैंड फॉर्म्स को बदल दिया, हमने ऐसी बहुमंजिली इमारतें बना दी। अब ये पृथ्वी का जो दीर्घ वो पार्थिव विकिरण है वो 15 डिग्री की अपेक्षा ज़्यादा जो है टेम्परेचर मेंटेन करने लगेगा। इसी को हम ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट कहते हैं। और यही इफेक्ट जो है फिर क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। बहरहाल हम पढ़ रहे थे कि जो पृथ्वी का वायुमंडल है वो किस प्रकार से लघु और दीर्घ तरंगों के लिए काम कर रहा है। चलिए आगे चलते हैं। वायुमंडल के संगठन की बात की जाए यानी कि कंपोजिशन, जब भी हम कंपोजिशन की बात करेंगे इसके तो इसमें गैसें शामिल हैं, जलवाष्प शामिल है और धूल के कण शामिल हैं। गैस की बात की जाए तो ये महत्वपूर्ण गैसें इसमें शामिल हैं। नाइट्रोजन 78.03% के रूप में है, ऑक्सीजन लगभग 20.99% के रूप में है, और ऑर्गन की बात की जाए तो आप 0.9323% के रूप में है। कार्बन डाइऑक्साइड की देखिए मात्रा।
ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंटेज के रूप में है। उसके अलावा हाइड्रोजन है और अन्य गैसें इसमें शामिल होती हैं। अब सवाल उठता है कि ये दो जो गैसें हैं इनका क्या महत्व है? तो वायुमंडल में ये स्थायी गैस के रूप में मानी जाती हैं। वायुमंडल की जो गैस हैं दो भागों में अगर हम इनको बांटें तो एक होती है स्थायी और एक होती है परिवर्तनशील। परिवर्तनशील गैसों से हमें नुकसान है क्योंकि इनका नेचर चेंज होता है, ये स्थायी हैं। अब सवाल एक मन में ये भी आएगा, अगर ये स्थायी हैं तो क्या ये जीवन भर या अनंत समय तक स्थायी रहेंगी? ऐसा हो सकता है कि इनमें भी बदलाव आ जाए, और अगर इनमें बदलाव आया तो निश्चित रूप से ये मानिए कि पृथ्वी का वायुमंडल एक ऐसा तापमान क्रिएट कर देगा जिसमें जीवधारियों के लिए जीना मुश्किल हो जाएगा। अभी तक ये स्थायी रूप में है। नाइट्रोजन जीवधारियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि भैया प्रोटीन के निर्माण में नाइट्रोजन की बहुत बड़ी भूमिका है। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का भी आप कहेंगे तो ये तो जीवनदायिनी गैस है। ऑक्सीजन के अगर सोर्स की बात की जाए, आप स्रोत की बात की जाए, तो इसके सोर्स में जो है, जो हरे पौधे हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण के दौरान ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। इसके अलावा जो सागरीय वनस्पति है, फाइटोप्लैंक्टन जिन्हें कहते हैं, सागरीय वनस्पति लगभग टोटल ऑक्सीजन का साठ प्रतिशत खुद अकेले उत्पादन करती है। ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो वायुमंडल गैसों का एक मिश्रण है। इन गैसों में स्थायी गैस हैं और अस्थायी गैस हैं। अस्थायी गैसों में कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा परिवर्तनशील है और ये गैस जो है महत्वपूर्ण है किसके लिए? हरित गृह प्रभाव के लिए। ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट जो होता है वो इसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब हम देखते हैं कि जलवाष्प, जलवाष्प क्या है, धूल के कण क्या हैं, इनका क्या महत्व है वायुमंडल के संगठन में। तो चलिए आगे चलते हैं। अगर हम इसको एक चार्ट के माध्यम से देखना चाहें तो नाइट्रोजन लगभग अठहत्तर परसेंट है और एक बड़ा एरिया जो है वायुमंडल की गैसों का कवर करती है। ऑक्सीजन की बात की जाए तो इक्कीस परसेंट लगभग है। उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड है और अदर गैसों की बात की जाए तो ये अदर गैस भी हैं। तो एक इस चार्ट के माध्यम से भी आप क्या है समझ सकते हैं। आगे चलते हैं।
वायुमंडल में इनकी मात्रा आमतौर पर जो है ताप आधारित होती है, मतलब जलवाष्प जो है टेम्परेचर से वेरी करता है। जैसे जैसे टेम्परेचर ज़्यादा होगा जलवाष्प की मात्रा ज़्यादा होगी, ये यहाँ कहने की बात है। सामान्यतः यह जीरो से चार प्रतिशत तक पाई जाती है। जलवाष्प की मात्रा जीरो से चार प्रतिशत है। देखने में तो ये बड़ी कम लग रही है, लेकिन इसका इफेक्ट इतना ज़्यादा है कि आप विश्वास करिए कि जलवाष्प जो है ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट में एक सबसे बड़े कारक के रूप में भी निकल के आती है। इसकी मात्रा कम होने की वजह से ये कार्बन डाइऑक्साइड से पीछे रह जाती है, वरना कार्बन डाई गैस से ज़्यादा इसमें क्षमता है ग्रीन हाउस इफेक्ट को बनाने में, प्रभावित करने में। अब सवाल ये उठता है कि ये जलवाष्प का और क्या महत्व है। गर्म तथा आर्द्र उष्णकटिबंध में ये हवा के आयतन का लगभग चार प्रतिशत होती है। ध्रुवों पे जैसे ठंडे रेगिस्तान शुष्क क्षेत्रों में ये आयतन का एक प्रतिशत होती है। मतलब यहाँ पर शुष्कता होती है, शुष्क क्षेत्र होते हैं, ड्राइनेस जहाँ ज़्यादा होगी वहाँ पर इसका आयतन जो है कम होगा और आयतन में लगभग एक प्रतिशत तक रहेगी। इसी आधार पे अगर आप ये कह सकते हैं कि भूमध्य रेखा से जैसे जैसे ऊपर जाएंगे आप जलवाष्प की मात्रा में कमी आती जाएगी। UPSC यहाँ सेंटेंस बनाता है कि भूमध्य रेखा से ऊपर जाने पर, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर जलवाष्प की मात्रा में कमी आती है, बिल्कुल सही है। तो विषुवत वृत्त से ध्रुवों की तरफ जाने पर जलवाष्प की मात्रा में क्या है, कमी आती जाती है। एक महत्वपूर्ण टॉप जो पॉइंट है वो ये समझने का है। दूसरा, भूतल से पाँच किलोमीटर तक जलवायु मंडल में समस्त जलवाष्प का लगभग नब्बे प्रतिशत भाग पाया जाता है। इसका मतलब जलवाष्प जो है क्षोभ मंडल में ज़्यादातर पाई जाती है, नब्बे प्रतिशत तो यहीं पाई जाती है। ये अपने आप में बड़ी बात है कि जलवाष्प का जो है लेवल नीचा रहता है, क्षोभ मंडल में रहता है। जलवाष्प की संघनन की जो क्षमता होती है वो जलवाष्प पे भी आधारित होती है, इसीलिए बादल बनने और बारिश करने में महत्वपूर्ण योगदान जलवाष्प का होता है। कार्बन डाइऑक्साइड की भांति जलवाष्प भी ग्रीन हाउस गैस है, अभी मैंने आपको ये बताया। तो जलवाष्प अपने आप में कितनी बड़ी है जो वायुमंडल के संगठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अभी और चलते हैं आगे देखते हैं, धूल कण की बात करते हैं। वायुमंडल में छोटे-छोटे जो कण होते हैं वो क्या है, तैरते हुए आपको दिखाई दिए होंगे, ये सारे वायुमंडल के धूल कण हैं, ठीक है ना। ये छोटे कण समुद्री नमक या तो नमक के रूप में हो सकते हैं, महीन मिट्टी के कण भी होते हैं।
धुएं की राख, कालिमा राख, ये भी होता है। पराग पुंकेसर फूलों से होने वाले जो कण निकलते हैं वो भी इसमें शामिल होते हैं। और तो और जीवधारियों के माध्यम से जितना भी धूल कण आता है वो भी इसमें शामिल होगा। धूल उल्का पिंडों के माध्यम से जो टूटते उल्का पिंड हैं उनसे जो डिस्ट्रॉय होता है उसके बाद जो धूल कण होते हैं वो भी हमारे वातावरण में फैले होते हैं। तो इनके सोर्स बहुत हैं। स्रोत की बात की जाए तो बहुत सारे इनके स्रोत हैं। इसके अलावा और भी जो ज्योग्राफिकल क्रियाएं होती हैं, जैसे भूकंप हुआ, ज्वालामुखी हुआ, है ना, तो वहाँ पर भी इनका निर्माण होता है। धूल कण की बात की जाए तो ये सामान्यतः ये भी जो है वायुमंडल के निचले भाग में, निचला भाग यानी वायुमंडल का जो क्षोभ मंडल है, इसको अभी हम पढ़ेंगे क्षोभ मंडल क्या है। आप बस ये समझिए कि पृथ्वी से ऊपर जो पहला मंडल मिलेगा उसी में ये अधिकतर मिलते हैं। तो ये यूजुअली क्या है, कहाँ रहते हैं, lower part of the atmosphere में मिलेंगे आपको। धूल कणों का सबसे अधिक जमाव यानी कि धूल कणों की जो प्रेजेंस देखी गई है वो उपोष्ण क्षेत्रों में और शीतोष्ण क्षेत्रों में। इसका रीजन क्या है, जो उपोष्ण क्षेत्र होते हैं, शीतोष्ण क्षेत्र होते हैं, वो ड्राई एरियाज होते हैं, और ड्राई एरियाज में अगर धूल के कण होंगे तो वो क्या है, हल्के होंगे, और हल्के होंगे क्योंकि उनमें आर्द्रता कम होगी, और हल्के होने की वजह से उनका संकेंद्रण वहाँ पर ज़्यादा हो जाता है, हवाएं उनको इधर से उधर ले जाती हैं। लेकिन जो ध्रुवीय प्रदेश होते हैं या विषुवतीय क्षेत्र होते हैं वहाँ पर अपेक्षाकृत कम मिलते हैं, ठीक है ना। तो ये धूल कणों का जो जमाव है, यहाँ से भी UPSC क्वेश्चन पूछ सकता है। तो इसके बाद ध्यान रखिए कि ये जो है सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन में ज़्यादातर मिलते हैं, इस बात को भी हमें ध्यान रखना है। क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे आपसे सेंटेंस के माध्यम से आएंगे, और सेंटेंस जो भी होंगे वो एक कॉन्सेप्ट को आधारित बनाकर पूछे जाते हैं। UPSC की एक अपनी खासियत है कि आपसे पढ़वाएगा चैप्टर और फिर आपसे ऐसा क्वेश्चन करेगा कि आप भी मजबूर हो जाएंगे ये मैंने सोचा था या नहीं। तो हमें पहले इन चीज़ों को सोच के चलना है कि किस प्रकार से कोई क्वेश्चन पुटअप हो सकता है। तो धूल कणों का जमाव की बात की जाए तो ज्योग्राफिकल कंडीशन के हिसाब से उपोष्ण और शीतोष्ण क्षेत्रों में ज़्यादा मिलता है, ठीक है। आगे चलते हैं। धूल कण की अगर बात की जाए तो एक महत्वपूर्ण काम इनका जो है आर्द्रताग्राही नाविक के रूप में काम करना। अगर मान लीजिए धूल कण ना हो तो संघनन की प्रक्रिया बाधित हो जाएगी। एक आधार बेस ये प्रोवाइड करते हैं किसके लिए, संघनन के लिए, जिस पे आर्द्रता आती है, आर्द्रता के बाद उसको एब्जॉर्ब करके उसको बचाए रखते हैं। तो धूल, नमक के कण आर्द्रताग्राही केंद्र की तरह कार्य करते हैं और चारों ओर जलवाष्प को संघनित करके मेघों के निर्माण यानी बादलों के निर्माण में भूमिका निभाते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि धूल के कण जो है आर्द्रता ग्राही जो है केंद्र के रूप में कार्य करेंगे और जलवाष्प को संघनित करके बादलों का निर्माण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। तो जो जितनी भी घटनाएं होंगी, वर्षा होगा, कोहरा होगा, ओस आएगी, उन सब में इनकी बहुत बड़ी भूमिका होती है। तो धूल कण इसीलिए क्या है, वर्षा, कोहरा, बादल इनके प्रतिफल होते हैं और ये इसमें योगदान देते हैं। तो एक बड़ी बात है कि हमें धूल कण केवल धूल कण के रूप में नहीं पढ़ना है, इनको ये भी देखना है कि इनका प्रोसेस क्या है, ये काम क्या करते हैं। सबसे बड़ी बात, ये सूर्य से आने वाली किरणें जो विकिरण, उसका प्रकीर्णन करते हैं, उसको एकदम स्कैटरिंग कर देते हैं, इधर उधर छोड़ने का कार्य करते हैं। और इसी वजह से जितनी भी कलरफुल चीज़ें हमें जो वायुमंडल में दिखाई देती हैं उसमें इनका बड़ा योगदान है। तो धूल कणों के कारण ही क्या होता है, आकाश हमें नीला दिखाई देगा प्रकीर्णन के कारण उनके, ठीक है ना। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय जो लालिमा हमें दिखाई देती है, गोधूली के बीच में धुंधलापन जो हमें दिखाई देता है, वो सारा जो है धूल कण के परिणाम है। और यहाँ से हमें कलरफुल चीज़ें हमें दिखाई देती हैं। तो धूल कण किस तरीके से जो है वायुमंडल में प्रेजेंट होते हैं, उनकी भूमिका क्या है, इस आधार पे हमने इन्हें अभी समझा। आगे चलते हैं। एक शब्द आता है एरोसोल। एरोसोल वस्तुतः क्या है कि ये जो निलंबित कणकीय पदार्थ हैं जिनको हम एसपीएम कहते हैं, क्या, सस्पेंडेड पार्टिकुलर मैटर्स, इसको हम धूलकण भी कह सकते हैं। ठीक, ये धूलकण के साथ यदि जो है लिक्विड ड्रॉप, तरल बूंदें मिल जाएं, क्या लिक्विड ड्रॉप्स अगर मिल जाएं, तरल बूंदें मिल जाएं, तो आप कल्पना कीजिए वैसी स्थिति में जो भी पदार्थ आपके सामने घूम रहा होगा उसको हम एरोसोल कहेंगे। और एरोसोल अगर इनके साथ तरल बूंदें मिल जाएंगी, ये भारी होगा, भारी होगा तो ये निचले क्षेत्र में ही फैलेगा, और निचले क्षेत्र में जब ये नीचे आएगा तो लोगों की सांस की बीमारी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है एरोसोल। और इसीलिए क्या है, ये क्या करता है, आर्द्रता तो है इसके अंदर, इसके साथ धूल कण भी हैं, लोग इसे जब निचले वायुमंडल में रहेगा तो लोग इसे अपनी सांस के माध्यम से भी लेंगे, तो बहुत बड़ी भूमिका होती है कि ये प्रदूषण को भी फैलाता है। तो डस्ट पार्टिकल और वाटर वेपर्स का योग जो है एरोसोल के रूप में सम्मिलित किया जाता है। तो इस चीज़ को भी आपको समझना है। तो यहाँ डस्ट पार्टिकल हैं, ये एक ड्रॉप है, ये दोनों आपस में मिक, मिस जो मिक्सचर बनाएंगे वो एरोसोल कहलाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं।
अगर हम वायुमंडल के स्तरीकरण की बात करें, अभी तक हम संगठन की बात कर रहे थे, इसके स्तरीकरण की बात करें, इसके लेयर्स की बात करें, तो वायुमंडल अलग-अलग घनत्व की और तापमान की जो है परतों से बना हुआ है। तापमान की परतों के आधार पर ही इनकी परतों का डिवाइडेशन भी हुआ है। तो तापमान की स्थिति तथा अन्य विशिष्टता के आधार पर इसे पांच संस्तरों या विभागों में बांटा गया है, है ना। डिवाइड इनटू फाइव डिफरेंट लेयर्स में इसको डिवाइड किया गया है। अब ये कौन-कौन से हैं? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल। अगर इंग्लिश की बात करें तो ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मीजोस्फीयर, आयनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर। आयनोस्फीयर को थर्मोस्फीयर भी कहते हैं, आप इस बात को भी ध्यान रखना। थर्मोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, थर्मोस्फीयर अगर हम बात करें तो हिंदी में इसको तापमान मंडल, तापमान मंडल भी कह सकते हैं, ठीक है ना। तो इस बात को भी ध्यान रखें, कई बार ये शब्द भी आपके सामने होता है। तो क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल को हमें पढ़ना है। क्षोभ मंडल की बात की जाए तो इसकी जो मोटाई होती है लगभग सात किलोमीटर से बीस किलोमीटर, कहीं-कहीं आपको जो है चौदह किलोमीटर से अठारह किलोमीटर के बीच में लिखी मिलेगी। इसकी एक फिक्स नहीं है क्योंकि ये वेरी करती है। समताप मंडल जो है क्षोभ मंडल यानी बीस किलोमीटर से पचास किलोमीटर तक के एरिया में फैला हुआ है। मध्य मंडल की बात की जाए तो मध्य मंडल पचास से लगभग पिचासी किलोमीटर तक के एरिया में फैला हुआ है। आयन मंडल इसको हम पिचासी से 640 किलोमीटर तक के एरिया में मानते हैं और बाह्य मंडल 640 से 10,000 किलोमीटर तक के एरिया में फैला हुआ है। इन सब की विशेषताएं क्या हैं इनको भी हम पढ़ेंगे और अलग-अलग देखेंगे कि ये जो है upsc के माध्यम से क्वेश्चन इनमें कैसे पूछे जा सकते हैं। तो चलिए आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिसको लेना है और आगे हम चलते हैं। अब चलिए, अगर वायुमंडल के स्ट्रक्चर की बात की जाए तो देखिए अभी आपको मैंने बताया ट्रोपोस्फीयर क्षोभ मंडल, स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल, मीजोस्फीयर मध्य मंडल, आयनोस्फीयर आयन मंडल और इसको थर्मोस्फीयर भी मैंने अभी कहा था। तो जो ट्रोपोस्फीयर है 14 से 18 किलोमीटर तक वेरी करता है। उसके बाद 50 किलोमीटर तक स्ट्रेटोस्फीयर है और 50 से 90 मानिए या 85 तक मीसोस्फीयर है और उससे ऊपर आयनोस्फीयर फैला हुआ है। तो इस चित्र के माध्यम से भी आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला, वायुमंडल का स्तरीकरण। सबसे पहला है क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल यानी कि ट्रोपोस्फीयर, बहुत ही महत्वपूर्ण, UPSC के माध्यम से यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं और सारे स्टेट pcs में भी इसके क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। सबसे पहला तो ये इसकी स्थिति की बात की जाए तो वायुमंडल का सबसे नीचा संस्तर है, यानी पृथ्वी के सबसे पास में अगर कोई संस्तर मिलता है, कोई लेयर है, तो उसका नाम है क्षोभमंडल या ट्रोपोस्फीयर। ठीक, इसकी ऊंचाई ध्रुवों पर 8 किलोमीटर तथा विषुवत रेखा पर 13 किलोमीटर तक है, यानी कि ये वेरिएशन दिखा रहा है कि ध्रुवों पर देखिए ये कम मोटा है और विषुवत रेखा पर इसकी मोटाई बहुत ज़्यादा है। इसके अब UPSC आपसे यहाँ रीजन पूछेगा, आखिर ऐसा क्यों है, मुझे ये बताइए आखिर ऐसा क्यों है। तो इसके कई रीजन हैं। पहला रीजन अगर आप बात करेंगे तो गुरुत्वाकर्षण है। क्या है? गुरुत्वाकर्षण की अगर बात करी जाए तो आपसे अगर मैं पूछूं कि भूमध्य रेखा पर गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव ज़्यादा होता है या पोल्स पर, तो आप में से कई लोग सोचने लगेंगे। देखिए, जहां पर सेंटर पास में होगा वहां गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा होगा। पृथ्वी की जब कल्पना की जाती है तो यहाँ ध्रुवों पर चपटी है और केंद्र यहाँ पर ये फूली हुई है। तो जो सेंटर की बात की जाती है तो ध्रुवों के पास सेंटर पास में है और भूमध्य रेखा से सेंटर थोड़ा दूर में है। तो सेंटर जिसके पास गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव वहाँ ज़्यादा, इसका मतलब ये हुआ कि गुरुत्वाकर्षण ध्रुवों पर क्या होगा, ज़्यादा होगा, और ध्रुवों पर ध्रुवों पर अगर गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा है तो निश्चित रूप से क्या है, वो वायुमंडल को खींच लेगा, नीचे की तरफ खींचेगा, तो वहाँ पर विस्तार वायुमंडल का कम हो जाएगा। और क्या है, भूमध्य रेखा पर गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव क्या होगा, कम होगा। और जब गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव कम होगा तो क्या है, वायुमंडल ऊपर तक फैल सकता है। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आया। और ये क्षोभ मंडल के साथ ही क्यों होगा, क्योंकि क्षोभ मंडल ही सबसे पास में है पृथ्वी के। अब दूसरा रीजन अगर आपको बात पता हो तो विकिरण और संवहन।
जब हम सूर्यातप की बात करते हैं तो भूमध्य रेखा पर सूर्यातप ज़्यादा प्राप्त होता है, विकिरण ज़्यादा प्राप्त होता है, इसका मतलब टेम्परेचर ज़्यादा होगा। और जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होता है वायु गर्म होके ऊपर उठती है। ठीक, जब वायु गर्म होके ऊपर उठेगी, संवहन होगा, तो जितनी ज़्यादा गर्म होगी उतनी ऊपर उठेगी। तो ध्रुवों पे तो गर्म कम होती है और भूमध्य रेखा पे ज़्यादा, तो इसलिए संवहन और विकिरण की वजह से भी क्या होता है, ध्रुवों पर जो है क्षोभ मंडल कम है और भूमध्य रेखा पर क्षोभ मंडल की मोटाई ज़्यादा है। दूसरा रीजन। तीसरे रीजन की बात की जाए, जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है तो अपकेंद्रीय और अभिकेंद्रीय बल का क्या है, प्रभाव पड़ता है। सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का भी प्रभाव पड़ता है। सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात की जाए तो ध्रुवों पर और भूमध्य रेखा पर इनके जो डिफरेंट प्रभाव हैं उनकी वजह से भी क्या होता है कि ध्रुवों पर जो है विस्तार इसका कम मिलेगा और विषुवत रेखा पर विस्तार ज़्यादा होगा। तो अपकेंद्रीय बल और अभिकेंद्रीय बल भी यहाँ पर काम करता है। तो इतने सारे रीजन हैं जिसकी वजह से जो क्षोभ सीमा का विस्तार जो है विषुवत रेखा पर ज़्यादा और भूमध्य रेखा पर, सॉरी, जो ध्रुवों पर कम है। इस बात को ध्यान रखना, विषुवत रेखा और भूमध्य रेखा एक ही बात है, इक्वेटर जिसे हम कहते हैं। तो इन सारे क्वेश्चंस में जो है upsc पूछ चुका है और फिर दोबारा पूछेगा आपसे और कंफ्यूज फिर करेगा। तो इसकी जो लंबाई यानी मोटाई में जो वेरिएशन आ रहा है उसके रीजन आपको पता चले। यहाँ भी लिखा हुआ है कि विषुवत रेखा पर ऊंचाई सबसे अधिक है क्योंकि तेज वायु प्रवाह पाया जाता है। तेज वायु प्रवाह क्या मतलब ऊपर की तरफ संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति होती है, ताप अधिक ऊंचाई तक और तथा संवहन किया जाता है। तो ये रीजन मैंने आपको अभी बता दिया। तो क्षोभ मंडल की बात की जाए तो आप समझ में आया होगा कि हाँ भैया क्षोभ मंडल से क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं। अभी और विशेषताएं इसकी देखते हैं। इस संस्तर में धूलकण तथा जलवाष्प मौजूद होते हैं। अभी हमने पढ़ा था कि धूलकण और जलवाष्प पृथ्वी के जो वायुमंडल का निचला भाग है उसमें ज़्यादा पाए जाते हैं। तो धूलकण और वाटर वेपर्स जो हैं इस लेयर में ज़्यादा होंगे। तो देखिए मैंने अभी आपको बताया धूलकण आर्द्रताग्राही नाविक की तरह काम करेंगे, ये संघनन में काम करेंगे, बादल के निर्माण में काम करेंगे और वाट-, वाटर वेपर इनके साथ मिल चुके हैं।
ऐसी स्थिति में अब क्या होगा, बादल का निर्माण होगा और फिर बारिश होगी। इसका मतलब ये हुआ कि बादलों का निर्माण और बारिश भी कहाँ, क्षोभ मंडल में होगी। तो ये भी एक अपनी महत्वपूर्ण विशेषता है और ये सारी समस्त मौसमी परिवर्तन इस संस्तर में होते हैं। इस संस्तर को उठा पटक वाला भी कहते हैं। उसका रीजन पता है क्या है? उसका रीजन देखिए, एक कल्पना कीजिए, ठंडी वायु की बात कीजिए। ठंडी वायु क्या होती है? भारी होती है, और गर्म वायु हल्की होती है। अब पृथ्वी ये है, पृथ्वी पर विकिरण पाया तो यहाँ पे गर्म हो गया, ऊपर से ठंडी है, ऊपर से प्रेशर चल रहा है और नीचे से भी प्रेशर चल रहा है। दो विपरीत प्रकार की स्वभाव की जलवायु, तापमान सब कुछ मिल रहा है, तो इसमें डिस्टरबेंस तो होगा, जिसे हम विक्षोभ भी कहते हैं। ज्योग्राफी की भाषा में डिस्टरबेंस यानी विक्षोभ। अब ऐसा डिस्टरबेंस सारी मौसमी घटनाओं को उत्पन्न करेगा, इसीलिए क्षोभ मंडल को डिस्टरबेंस वाला विक्षोभ मंडल भी कहते हैं। और इसी रीजन की वजह से इस वाले घट मंडल में ना तो प्लेनों को उड़ाया जाएगा। अब लेकिन टेक ऑफ करते समय और, और उस समय इस मंडल से क्या है, एरोप्लेन को गुजरना होता है। तो यही कारण है कि जब वो टेक ऑफ करते हैं या फिर जो भी घटनाएं करती हैं तो उनकी जो एक्सीडेंटल होने की संभावनाएं भी इसी मंडल में ज़्यादा होती हैं, क्योंकि इस मंडल में क्या चल रहा है, विपरीत स्वभाव की जलवायु का सम्मिश्रण चल रहा है और वहाँ पर क्या है, डिस्टरबेंस पैदा हो रहे हैं। ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान घटता है। इस मंडल की एक और विशेषता ये है कि भैया जैसे जैसे ऊपर जाएंगे आप तो क्या होगा, 6.5 डिग्री सेल्सियस की कमी आती जाएगी एक किलोमीटर पर। इसको बात ध्यान रखिए। और हम इसको क्या कह सकते हैं कि 165 मीटर पर एक डिग्री सेल्सियस की कमी आ जाएगी और इस कमी को ये लगातार बनी रहती है ये कमी, और इसी कमी को हम कहते हैं नॉर्मल लैप्स रेट, सामान्य ताप ह्रास दर, normal lapse rate. Normal lapse rate जो है किस मंडल में पाई जाती है भैया? तो आंसर होगा क्षोभ मंडल। तो क्षोभ मंडल में तापमान की सामान्य ह्रास दर, जिसको हम कह रहे हैं नॉर्मल लैप्स रेट, 165 मीटर पर क्या है, एक डिग्री सेल्सियस की कमी हो जाती है। इस बात को आप ध्यान रखिए। देखिए आ गया, इस मंडल में गर्म एवं शीतल होने का जो कार्य कारण है, यहाँ कार्य लग विकिरण, संचालन, संवहन इनके द्वारा होता है। विकिरण सूर्य से ऊपर से आने वाली जितनी भी सूर्यातप की जो किरणें हैं उनको हम विकिरण कहेंगे। संचालन, संचालन होता है पड़ोस में बगल में बैठे किसी व्यक्ति को अपनी एनर्जी का ट्रांसफर करना। जैसे एक गर्म गिलास का लीजिए और एक ठंडा गिलास का पानी का लीजिए, दोनों को आपस में पास में रख दीजिए, तो कुछ देर बाद क्या है, दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा। ये प्रक्रिया इसलिए हुई क्योंकि उनमें संचालन हुआ, यानी कि बगल से ट्रांसफर हो गया उसका। संवहन, जब गर्म होकर कोई चीज़ ऊपर उठेगी, क्या होगा, गर्म होकर कोई भी चीज़ हल्की होती है क्योंकि उसके अणुओं का बिखराव होगा। जब ऊपर वो उठेगी तो ऊपर जैसे जैसे जाएगी तो टेम्परेचर को क्या है, उसको टेम्परेचर रिलीज करती जाएगी, सबको एक जैसा टेम्परेचर देने की कोशिश करेगी। तो क्षोभ मंडल में संचालन, विकिरण, संवहन जैसी क्रियाएं भी होती हैं। बहुत ही ज़्यादा डिस्टरबेंस वाला हो गया। और देखिए क्षोभ मंडल जब ऊपर हम देखते हैं तो क्षोभ मंडल की ऊपर की जो निचली सीमा है इस पर आपको जेट स्ट्रीम का प्रभाव भी मिलेगा। यहाँ पर भैया जेट स्ट्रीम भी चल रही होगी। अब सोच लीजिए क्षोभ मंडल में कैसे रहना है। क्षोभ मंडल के जो ऊपरी सीमा है उसके नीचे जेट स्ट्रीम चल रही है, सबसे नीचे क्या है, जलवाष्प और एरोसोल घूम रहे हैं, बीच में मौसमी घटनाएं हो रही हैं। तो इसको डिस्टरबेंस मंडल यानी कि विक्षोभ मंडल भी कह सकते हैं हम, डिस्टरबेंस जोन कह सकते हैं। तो आया समझ में आपको कि क्षोभ मंडल की क्या-क्या खासियत है। चलिए आगे चलते हैं। क्षोभ मंडल से जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो वहाँ एक एरिया ऐसा मिलता है जहाँ पर टेम्परेचर कम होना बंद हो जाता है। <coughs> सॉरी, तो ऐसी जगह पर क्या है, तापमान स्थिर हो जाता है। क्या हो जाता है, स्थिर हो जाता है। तापमान जहाँ स्थिर होता है वो एक एरिया होता है जो लगभग एक से डेढ़ किलोमीटर मोटी परत होती है, उसी को हम क्या कहते हैं, क्षोभ सीमा कहते हैं। क्षोभ सीमा कुछ नहीं है, क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच वाला भाग है जहां पर टेम्परेचर का जो कम हो रहा था क्षोभ मंडल में वो बंद हो जाता है होना। अब यहां से फिर क्या है, बढ़ना चालू होगा। यहां पर तापमान कैसा है, स्थिर रहता है। इस बात को भी आप ध्यान रखिए। क्षोभ सीमा को ट्रोपोपॉज कहते हैं और ट्रोपोपॉज यानी पॉज मतलब रोक दिया गया। तो क्या तापमान में कमी आ रही थी उसको रोक दिया गया, तापमान अब स्थिर हो गया।
जब तापमान स्थिर हो गया तो ये ट्रोपोपॉज की जो निचली वाली सीमा है, यहाँ पर भी क्या है, एरोप्लेन को जगह मिल जाती है उड़ने के लिए। लेकिन एरोप्लेन इसको जब क्रॉस करके ऊपर जाते हैं तो वो समताप मंडल में ही उड़ना पसंद करते हैं, क्योंकि यहाँ से भी ज़्यादा आदर्श स्थिति ऊपर मिलती है। तो अभी हम ये समझे कि क्षोभ सीमा क्या है। क्षोभ सीमा कुछ नहीं, क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच का है। इसका नेचर क्या है? इसका नेचर है कि यहाँ पर तापमान में स्थिरता पाई जाती है, तो तापमान में स्थिरता पाई जाएगी, ठीक है। और ये लगभग एक से डेढ़ किलोमीटर की है और इसकी निचली सीमा पर, मैंने आपको बताया था ट्रोपोपॉज की निचली सीमा यानी क्षोभ मंडल की निचली सीमा पर क्या है, जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम क्या है, इसको हम जलवायु विज्ञान में पढ़ेंगे, लेकिन आज अभी ये समझ लीजिए, जेट स्ट्रीम तीव्र गति से प्रभावित हो, प्रवाहित होने वाली पवन है जो क्षोभ मंडल की निचली सीमा पर चलती है और इनकी गति इतनी तीव्र होती है कि ये जेट जेट से तुलना की गई है, इसीलिए इनका नाम जेट स्ट्रीम रखा गया है। तो जेट स्ट्रीम कुछ नहीं है, क्षोभ मंडल की निचली सीमा पर, जो क्षोभ मंडल का ऊपर वाला भाग है यानी क्षोभ सीमा की निचली सीमा पर क्या है, ये चलती हैं, इनकी स्पीड बहुत है। तो इसको भी आपको ध्यान रखना है कि जेट स्ट्रीम भी यहीं चल रही है। चलिए आगे चलते हैं। अब अब देखिए एक क्वेश्चन है जो मैंने आपको अभी तक पढ़ाया, उसमें इस क्वेश्चन को आप करने की कोशिश करिए। चलो मैं हट जाता हूँ, इंग्लिश वाले भी देख लीजिए और कोशिश करिए कि आप इस क्वेश्चन को कैसे सोचते हैं और कैसे सॉल्व करेंगे। चलिए मैं पढ़ देता हूँ। वायुमंडल की क्षोभ सीमा का विस्तार, यानी कि आपको बताना है कि जो क्षोभ सीमा है उसका विस्तार ध्रुवों पर कम तथा भूमध्य रेखा पर अधिक ऊंचाई तक पाया जाता है। इसके क्या कारण हो सकते हैं? इसके रीजन लिखे हुए हैं तीन। पहला है गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव ध्रुवों पर अधिक तथा भूमध्य रेखा पर कम होता है। बड़े ध्यान से पढ़ना है, गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव ध्रुवों पर अधिक तथा भूमध्य रेखा पर कम होता है। पहला रीजन ये है, है ना, इसको भी देख लीजिए, ठीक है ना। दूसरा है सूर्यातप की मात्रा एवं संवहनीय तरंगों का प्रभाव ध्रुवों पर कम तथा भूमध्य रेखा पर अधिक होता है। दूसरा रीजन ये दिया गया कि क्षोभ सीमा का विस्तार जो है ध्रुवों पे कम क्यों है, इसका रीजन दिया गया। तीसरा क्वेश्चन, तीसरा जो रीजन दिया गया है इनके द्वारा, पृथ्वी के अभिकेंद्रीय बल के कारण ऐसा संभव है क्या कि ध्रुवों पर विस्तार कम हो और भूमध्य रेखा पर ज़्यादा हो। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं?
आपसे सही पूछा गया है। पहला ऑप्शन दिया है केवल दो सही है। क्या केवल दो सही है? केवल एक और दो सही हैं, केवल दो और तीन सही हैं, और डी ऑप्शन है एक दो तीन सभी सही हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अब आप देखेंगे तो मैंने अभी बताया आपको कि जो क्षोभ सीमा यानी कि क्षोभ मंडल का विस्तार ध्रुवों पे कम है, उसका पहला रीजन गुरुत्वाकर्षण ही है, क्योंकि <coughs> सॉरी ध्रुवों पर गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि ध्रुव केंद्र के पास में है। अभी मैंने आपको बताया पृथ्वी की एक स्थिति जो कि ऐसी जियोइड टाइप की स्थिति है, यहाँ अगर केंद्र है तो ध्रुवों पर इसकी लंबाई ये और यहाँ पर ये ज़्यादा है, तो इस वजह से यहाँ इफेक्ट ज़्यादा होता है। तो पहला रीजन सही है, और इफेक्ट ज़्यादा होगा तभी तो वो जो है वायुमंडल को खींच के अपने पास रखेगा, ज़्यादा दूर तक जो है विस्तारित नहीं होने देगा। दूसरा रीजन, सूर्यताप की मात्रा इन संवहनीय, बिल्कुल सही बात है। जो भूमध्य रेखा है उस पर सूर्यताप ज़्यादा प्राप्त होता है। सूर्यताप प्राप्त होने की वजह से जो पृथ्वी का वायु निचला मंडल है वायुमंडल का, वो गर्म होता है। गर्म होने के बाद ऊपर उठती हैं हवाएं, और ये हवाएं जब ऊपर उठ रही हैं तो क्या करेंगी, वायुमंडल को भी ऊपर की तरफ ढकेल देंगी। तो जो भूमध्य रेखा है, इक्वेटर है, वहाँ पर वायुमंडल का निचला भाग क्या है, विस्तारित हो जाएगा। बड़ा अच्छा रीजन ये भी है। पृथ्वी का अभिकेंद्रीय और अपकेंद्रीय बल, केंद्र की तरफ लगने वाला और एक बाहर की तरफ लगने वाला, दोनों का इफेक्ट भी क्या है, इस विस्तार पर प्रभाव डालता है, है ना। तो इसलिए आंसर में तो ये हो जाएंगे, एक सही है, दो सही है, तीन सही है, और ये मतलब तीनों सही हैं। आंसर इसका डी हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से भी आपको समझना है। और क्वेश्चन अच्छा था, आप भी ये इंग्लिश वाले भी देख लीजिए। ठीक है, चलिए चलते हैं आगे। अगला अब पढ़ते हैं हम समताप मंडल, स्ट्रेटोस्फीयर। स्ट्रेटोस्फीयर की बात हमने की तो जो क्षोभ सीमा है उससे ऊपर 50 किलोमीटर तक के एरिया को जो है क्या कहते हैं, समताप मंडल कहते हैं। नाम में ही लिखा है सम और ताप, यानी समान ताप जिसमें पाया जाता हो। इसकी पहली विशेषता क्षोभ मंडल से बिल्कुल अलग क्या है, क्षोभ मंडल में जैसे जैसे ऊपर जाते थे टेम्परेचर में कमी आती थी, समताप मंडल में जैसे जैसे ऊपर जाएंगे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। तो पहले तो इसका विस्तार क्षोभ मंडल से ऊपर लगभग 50 किलोमीटर तक का है, ये विस्तार आपको पता होना चाहिए। इसके बाद इस मंडल के निचले भाग में 20 किलोमीटर तक तापमान स्थिर रहता है, लेकिन इसके ऊपर जैसे ही हम जाएंगे तापमान में वृद्धि होने लगती है। इसका क्या रीजन है? UPSC यहाँ क्वेश्चन आपसे करने लग जाएगा। भाई ये तो बहुत ज़रूरी है कि हमें पता हो। देखिए मैं एक आपको चीज़ बताता हूँ, जैसे जैसे हम क्षोभ सीमा, ये जो है ट्रोपोपास है, इसको हम क्षोभ सीमा कहते हैं। क्षोभ सीमा से जैसे ही ऊपर गए तो 20 किलोमीटर तक तो कहा हमने कि यहाँ पर जो है तापमान क्या है, समान है। इसके बाद तापमान बढ़ने लगता है। आपको पता है कि जो क्षोभ सीमा से 50 किलोमीटर तक तो समताप मंडल है, और समताप मंडल में 20 किलोमीटर यानी 15 किलोमीटर से 35 किलोमीटर तक का एरिया ओजोन लेयर कहलाता है। क्या कहलाता है? ओजोन लेयर, ओजोन की परत कहलाता है। और ये ओजोन की परत आपको ये भी पता है कि ये पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है, इसीलिए तो यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ता जाता है। पता आपको सब है, लेकिन जब पेपर में आएगा कि क्या कि समताप मंडल में ऐसा क्यों होता है कि 20 किलोमीटर के बाद जो है टेम्परेचर में वृद्धि होती है, <coughs> तो इस बात को समझे आप। तो ये ओजोन परत की वजह से होता है, और ओजोन परत ने जो पराबैंगनी विकिरण को अपने अंदर अवशोषित किया है उसकी वजह से टेम्परेचर में वृद्धि हो जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि जो समताप मंडल का जो एरिया है, यानी कि क्षोभ सीमा से 20 किलोमीटर तक का एरिया तो समान तापमान वाला है, और इस तापमान में एरोप्लेन आप उड़ा लीजिए, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। कितनी अच्छी बात है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, जो आपके हवाई जहाज हैं उनको उड़ाया जा सकता है। तो समताप मंडल की जो तापमान स्थिरता है वो पता चली, और तापमान में वृद्धि क्यों हो रही है ये पता हमको चल गया। अब चलते हैं, यह ओजोन द्वारा पराबैंगनी विकिरण के अवशोषण के कारण होता है। इसका यही रीजन था जो मैं आपको बताने जा रहा था। <coughs> तो इस तरीके से आपको ये सोचना होगा कि आखिर हम जो पढ़ने जा रहे हैं उसमें UPSC आपसे कहाँ गलती करवा लेगा। और आप विश्वास करिए, आप डायरेक्ट क्वेश्चन वही पाएंगे जो आप सोचेंगे। और आपको बस ये सोचना है कि जब आप पढ़ रहे हों उस समय ये सोच लीजिए कि अगर UPSC ने यहाँ से क्वेश्चन पूछा तो वो ऐसा क्या सेंटेंस लिखेगा जो मैं गलत कर सकता हूँ या मेरी सोच से बाहर है। आप एग्जामिनर की सोच से पढ़िए ना कि वो क्या सोचने वाला है। अगर आप ये सामान्य पढ़ लेंगे, समताप मंडल में जो है समान तापमान पाया जाता है, हवाई जहाज मिलते हैं, तो आप केवल सामान्य जानकारी रख रहे हैं अपने पास, और वहाँ सेंटेंस में कुछ आएगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि UPSC की जो अप्रोच होती है वो जो है एक ही टॉपिक पे विस्तृत होती है। बहुत सारे टॉपिक नहीं पढ़ने, आपको कुछ सेलेक्टेड टॉपिक पढ़ने हैं, लेकिन उनको एक सोच के दायरे के साथ पढ़ना है। बस इतना कर लीजिए। और मैं बस ईश्वर से ये प्रार्थना करूँगा कि इतनी अच्छी वैकेंसी आपको जो मिली है ना, शायद आपके जीवन में दोबारा ना आए। इसलिए प्लीज़ जो इस चैनल पे 100 क्लासेस होंगी उनको जितनी बार देख सकें उनको देखिएगा। और सुनील <coughs> sunil abhivyakti सर की इसके अलावा और क्लासेस होती हैं जो करंट अफेयर में हिंदू एनालिसिस होता है, हिंदू पेपर का, <coughs> उस हिंदू वाले पेपर की क्लासेस को आप ज़रूर देखें। आपको थोड़ा सा सोचने का तरीका और क्वेश्चन के पैटर्न का तरीका पता चलेगा। तो चलिए आगे चलते हैं। समताप मंडल में मौसमी घटनाएं नहीं होती। देखिए मैंने आपको मौसमी घटनाओं के लिए बताया था कि नीचे जो है क्षोभ मंडल में क्या हो रहा था, नीचे तो गर्म वायु थी और ऊपर ठंडी थी, ठंडी ऊपर से प्रेशर डाल रही, नीचे से जो है ये जो है नीचे से प्रेशर संवहनी तरंगों से, तो निश्चित रूप से डिस्टरबेंस होना था। समताप मंडल की स्थिति देखिए आप, समताप मंडल में क्या हुआ, 20 किलोमीटर तक तो यहाँ पर टेम्परेचर क्या है, समान है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। और जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, इसका मतलब गर्म यहाँ पर क्या है, ऊपर है, और ठंडा कहाँ है, यहाँ नीचे। तो ठंडा दबाव डालेगा तो वो नीचे जाएगा, गर्म दबाव डालेगा तो वो ऊपर जाएगा। तो भैया इस वाले इलाके में तो आराम से जो है काम किया जा सकता है, ये तो शांत इलाका हो गया और यही तो हम चाह रहे थे। तो अगर आपसे upsc ये पूछ ले कि समताप मंडल में मौसमी घटनाएं क्यों नहीं होती, तो आप ये रीजन दे सकते हो क्या कि समताप मंडल की ऊपरी परत गर्म है और निचली परत जो है अपेक्षाकृत उससे ठंडी है। गर्म और ठंडी जलवायु जब बनती है तभी विक्षोभ या डिस्टरबेंस की स्थिति उत्पन्न होती है। अब ये स्थिति उत्पन्न होगी नहीं क्योंकि ये ऊपर जा रही है, ये नीचे जा रही है, तो डिस्टरबेंस होगा नहीं तो मौसमी घटनाएं भी नहीं होंगी, और मौसमी घटनाएं नहीं होंगी तो ये शांत मंडल मिल जाएगा और इस शांत मंडल में जो है एरोप्लेन आप उड़ा सकते हैं। तो देख लीजिए कि कितना आसान सा ये टॉपिक आपको कई बार कंफ्यूज कर देता है। ठीक है, ये समझ में आया आपको? तो ये रीजन आपको समझने हैं। अगर ये रीजन आपने समझ लिए ना, upsc का एक क्वेश्चन ही आएगा लेकिन वो हिला के रख देगा, वो आप इसको हंस हंस के करके आओगे। <coughs> आपको आता सब है लेकिन सोचने का तरीका चाहिए, है ना। तो इस चीज़ को भी आप देखिए। अब अगला, इस मंडल के बाह्य सीमा का तापमान सीमा कहते हैं, समताप सीमा कहते हैं। यहाँ तापमान जीरो डिग्री तक सेल्सियस तक हो जाता है। मतलब जो क्षोभ सीमा पर माइनस होता जा रहा था वो जैसे जैसे ऊपर तक जाएंगे वो जीरो डिग्री तक आ जाता है। यहाँ ये कहने का मतलब है। इसको भी हम समझा देते हैं कि जैसे हम क्षोभ सीमा से ऊपर चलते जा रहे थे, सॉरी क्षोभ मंडल में जैसे जैसे ऊपर चलते जा रहे थे वहाँ पर एक सौ पैंसठ मीटर पर एक डिग्री टेम्परेचर कम हो रहा था और एक स्थिति ऐसी आ गई थी कि वहाँ पर माइनस में टेम्परेचर चला गया। उसके बाद समताप मंडल आया। समताप मंडल में 20 किलोमीटर तक कुछ एरिया ऐसा था जहाँ पर शांत रहा। उसके बाद फिर टेम्परेचर बढ़ना चालू हुआ और ये बढ़ के फिर क्या पहुंचा, माइनस से जीरो में पहुंचा। तो यही यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो बाह्य सीमा है वहाँ जब जैसे जैसे पहुँचते हैं जीरो डिग्री टेम्परेचर हो जाता है। ठीक है, अच्छे से समझ में आया। आगे चलते हैं। ओजोन मंडल, अभी मैंने बताया आपको कि समताप मंडल के 15 से लेकर 35 या 30 किलोमीटर तक का एरिया जो है ये ओजोन लेयर कहलाता है। क्या कहलाता है? ओजोन परत, ओजोन परत कहलाता है। समताप मंडल के निचले भाग में 15 किलोमीटर से लेकर 35 किलोमीटर तक के क्षेत्र को ओजोन गैस का मंडल कहते हैं, ओजोन लेयर कहते हैं। ठीक है ना। The lower part of the stratosphere, layer of the ozone gas between 15 kilometre to 35 kilometre. इसको आप देखिए, यह गैस सूर्य से निकलने निकलने वाली अत्यंत गर्म और हानिकारक भी कहिए, हानिकारक परावैंगनी विकिरणों को अवशोषित करती है। O3 क्या है ये? O3 जब इस पे परावैंगनी किरणें पहुंचती हैं तो ये जो है अवशोषित करके O2 plus O में बदलती है और ओजोन और ऑक्सीजन के टूटने और जुड़ने की प्रक्रिया लगातार चलती रहती है और यहाँ पर अवशोषण होता रहता है। तो परावैंगनी विकिरण हमारे पास आएगा और इसको क्या है ये अवशोषित कर लेगी, हमारे तक भेजेगी नहीं। <coughs> तो क्या है, हमारी पृथ्वी की रक्षा हो सकेगी। तो ओजोन हमारी क्या है, एक तरह रक्षा कवच है, रक्षा सुरक्षा परत है ओजोन। लेकिन जो परावैंगनी विकिरण होती हैं वो ए बी, मतलब उनके भी रेंज होती है, ए होती है, बी होती है, सी होती है। इनको भी हम देखेंगे कि किसका अवशोषण ज़्यादा करती है, किसका कम। ठीक है, चलिए चलते हैं। तो ये आपको चित्र दिखाई दे रहा होगा, ये समताप मंडल है। समताप मंडल में ये वाला एरिया जो है ओजोन लेयर है, पूरा ये एरिया ओजोन का है, ओजोन लेयर है। ओजोन में पराबैंगनी यूवी किरण ए आई, ये जैसे जैसे गई इसका अवशोषण बहुत ही कम कर पाया और ये जो है पृथ्वी तक पहुंच गई। सरफेस लेवल ओजोन यहाँ पर जो पहुंच के ये सरफेस लेवल का ओजोन का जो है सरफेस लेवल यहाँ पे पहुंच गई, इसको ध्यान रखिएगा, इसका बड़ा महत्व है। दूसरा यूवीबी अल्ट्रावायलेट we जो है जैसे ही ओजोन लेयर पे आई, ओजोन लेयर ने अपना खूब अच्छे से काम किया, बहुत ही कम मात्रा को इसने क्या है सरफेस पर भेजिया, यानी पृथ्वी की सतह पर भेजा। कितना अच्छा वर्क है। फिर देखिए यूवी जो और ज़्यादा खतरनाक थी यूवीसी, ये जैसे ही यहाँ पहुंची इसने पूरा कार्य किया और अवशोषण कर लिया, यहाँ पर कुछ भी नहीं भेजा। इस तरीके से जो स्ट्रेटोस्फीयर की ओजोन लेयर है, ओजोन ने क्या किया, हमारी सुरक्षा का कवच बनाया। अब सवाल देखिए, जो ये वाली लेयर पृथ्वी के स्पेस पे पहुंची, यहाँ भी पहुंची, जो सरफेस पे पहुंचने के बाद इस एस एम ओ जी बहुत ही खतरनाक, ये कहा जाता है कि जो यूवी रेज इसके साथ में क्या है, ओजोन को जो यहाँ पे मिल गई, यूवी रेज के साथ जो ओजोन यहाँ पे मिल गई वो इतनी खतरनाक होती है कि आपके सांस के माध्यम से आपके पूरे नर्वस सिस्टम तक को ख़राब कर सकती है। इसीलिए सरफेस पर केवल 10% ओजोन पाई जाती है और ये ओजोन जो है स्मोक का कार्य भी करती है, उसके साथ मैच कर जाती है। बाकी की जो ओजोन ये है ये हमारे लिए रक्षा का कार्य करती है। तो ये 90% जो है यहाँ पाई जाती है। तो 90% वाली ओजोन हमारे लिए लाभदायक है, 10% वाली हमारे लिए हानिकारक है। इस बात को भी हमें समझना होगा। अगर आपसे upsc ये पूछ ले कि ओजोन का सर्वाधिक सांद्रण ओजोन लेयर में है, बात बिल्कुल सही है। अगर उसने सेंटेंस में लिख दिया कि ओजोन लेयर में ही ओजोन का सांद्रण पाया जाता है तो ये गलत होगा। ओजोन लेयर के साथ साथ कुछ परसेंटेज निचले वायुमंडल में भी रहता है ओजोन का, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। मध्यमंडल मीजोस्फीयर पे हम चलते हैं। <coughs> समझ में आ रहा है सबको? आपको विश्वास करिए, आप हर एक टॉपिक को इसी तरह से पढ़ेंगे तो आप जो है कभी मात नहीं खाएंगे। और इसमें upsc के बहुत ही गिने चुने ज्योग्राफी के टॉपिक हैं। उसके अलावा फिर एनवायरनमेंट को हमें करंट के साथ जोड़ के पढ़ना है। और upsc में ना हंसते हंसते प्री पास कर लीजिए। मेंस के लिए आपको अभिव्यक्ति सर के पास अगर आ गए आप तो आप मेंस भी पार कर लेंगे। sunil abhivyakti जो बड़े एजुकेटर हैं, कई चैनलों पे इन्होंने पहले भी पढ़ा है, लेकिन अब इन्होंने एक अपनी टीम बना के जो बच्चों का साथ दें और बच्चों को सिलेक्शन दिलाने की एक स्ट्रेटजी के साथ काम कर रहे हैं, उसमें मैं भी शामिल हूँ, आपके साथ ज्योग्राफी में जुड़ा हुआ हूँ, और कोई सेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी तो वो मैं भी आपके साथ और जुड़ूंगा। फिलहाल चलते हैं मध्य मंडल पर। <clears throat> मध्य मंडल की ऊंचाई की बात की जाए तो 50 किलोमीटर से 80 किलोमीटर तक की ऊंचाई वाला वायुमंडलीय भाग, कहीं कहीं ये 80 से 85 भी लिखा रहता है, 90। तो इस बात पे आप टेंशन ना लेना, ये क्वेश्चन में नहीं आएगा। लेकिन हाँ, आपको ये पता होना चाहिए समताप मंडल से लगभग 30 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई तक मीजोस्फीयर मध्य मंडल फैला हुआ है। <coughs> इस मंडल में ऊंचाई के साथ साथ तापमान में कमी आती है। अभी हम क्या देख रहे थे? अभी हम देख रहे थे कि क्षोभ मंडल में तापमान में कमी आ रही थी, उसके बाद समताप मंडल आया, फिर तापमान वृद्ध होने लगा, उसके बाद फिर क्या हुआ, कमी आने लगी। और सारे मंडलों में सबसे ज़्यादा ठंडा मंडल भी यही है, सबसे ज़्यादा कोल्ड यानी ठंडा, सबसे ज़्यादा ठंडा टेम्परेचर यही मिलता है। तो मीजोस्फीयर की आपको एक विशेषता ये भी पता होनी चाहिए। 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान माइनस में माइनस हंड्रेड डिग्री तक पहुंच जाता है। आप सोच सकते हैं माइनस हंड्रेड डिग्री। <coughs> अब एक बात बताइए, कोई उल्का पिंड ऊपर से आ रहा है बड़ी स्पीड से, एनर्जी है उसमें, और आते ही तुरंत जाके जो है इतने ठंडे तापमान में एंटर कर जाए, वो विस्फोट होगा कि नहीं होगा? होगा। इसीलिए मध्य मंडल में उल्का पिंड के टूटने की घटनाएं ज़्यादा होंगी। बड़ा अच्छा सा रीजन है, सीधा सा। तो इसीलिए मध्य मंडल में उल्का पिंड का उल्कापात जो इसे हम कह सकते हैं वो ज़्यादा देखने को मिलता है। इस न्यूनतम तापमान को मेसोपॉज कहते हैं, यानी मेसोपॉज जब तक मध्य मंडल से जैसे जैसे ऊपर जाते हैं एक सीमा आती है जिसे मेसोपॉज कहते हैं, वहां पर सर्वाधिक तापमान माइनस हंड्रेड डिग्री में मिलता है, ठीक है ना। तो इसी को जो है, इसकी जो ऊपरी सीमा है वो क्या कहलाएगी, मेसोपॉज। इसके ऊपर जाने पर तापमान में वृद्धि होती है और अगला मंडल हमें मिल जाता है। <coughs> तो मध्य मंडल की महत्व <coughs> सॉरी मध्य मंडल की महत्वपूर्ण विशेषता आपको समझ में आई। मध्य मंडल की महत्वपूर्ण विशेषता क्या है, माइनस हंड्रेड डिग्री तक ये टेम्परेचर पहुंच जाता है और सबसे ज़्यादा ठंडा यहाँ पर मीटियोर यानी कि उल्कापात की घटनाएं यहाँ पर बहुत होती हैं। इसके आगे मंडल है आयन मंडल, आयनोस्फीयर कहते हैं, वैसे इसको थर्मोस्फीयर भी कहते हैं।
थर्मोस्फीयर, इसको याद रखना, तापमान मंडल भी कहते हैं। आयनोस्फीयर धरातल से लगभग 80 किलोमीटर से 640 किलोमीटर की ऊंचाई तक विस्तृत है। इसको आयनोस्फीयर क्यों कहते हैं? जब एक जब वो सूर्य की विकिरण ऊपर से आती है तो आयनो फोटोस्फीयर में, यानी फोटोसिंथेसिक और फोटोस्फीयर वाली जो घटनाएं सारी होती हैं उसके साथ आयन के जो आयनोज बनते हैं उनकी वजह से इसको आयनोस्फीयर कहते हैं। तो इसको भी ध्यान रखना। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में वृद्धि होती है। ऊंचाई के साथ क्या है, तापमान में वृद्धि होगी। जैसे जैसे आप ऊंचाई में जाएंगे आयनोस्फीयर में क्या होना लगेगा, टेम्परेचर बढ़ने लगेगा। तो इसको आप ये भी कह सकते हैं कि सर्वाधिक गर्म होगा ये, ठीक है ना, सर्वाधिक गर्म होगा। यहाँ विद्युत एवं चुंबकीय घटनाएं भी होती हैं। विद्युत चुंबकीय घटनाओं की वजह से भी इसको आयनोस्फीयर कहते हैं, इसका भी ध्यान रखना है। तो आयन मंडल महत्वपूर्ण हो जाता है जब विद्युत चुंबकीय घटनाएं यहाँ पर होने लगे। जब विद्युत चुंबकीय घटनाएं होंगी तो यहाँ पर सैटेलाइट की भी स्थापना की जाएगी, रेडियो वेव्स का भी प्रयोग होगा, सिग्नल लिए जाएंगे, दूरसंचार के यंत्र भी यहाँ लगेंगे। तो इसीलिए इस वाले मंडल में काफ़ी लेयर्स पाई जाती हैं, उन लेयरों को अपने अपने तरीके से प्रयोग करते हैं। और कहीं पर सैटेलाइट लगाया जाएगा, कहीं पर कोई और रेडियो वेव्स के लिए कोई यंत्र लगाया जाएगा, उन सब का प्रयोग भी यहाँ होता है। इस मंडल में ब्रह्मांड किरणों का परिलक्षण भी होता है, मतलब जो कॉस्मिक रेज हैं वो यहाँ तक आ जाती हैं, इसको भी आपको देखना है, ठीक है ना। आगे चलते हैं। इसी में आयन मंडल अपनी विशेषताओं के कारण क्या है, कई परतों में विभक्त है। कई एरियाज में क्या है, ये टूटा हुआ है, जिसमें D layer, E layer, F layer, G layer. D layer सबसे नीचे वाली, आयन मंडल का सबसे निचला भाग जो है, सबसे निचला भाग जो है क्या है, डी लेयर होता है। उसके बाद ई, एफ और जी, इनकी अपनी अपनी कुछ कुछ विशेषता हैं, इनको आपको याद होना चाहिए, वो मैं बताता हूं आपको। देखिए डी लेयर क्या करता है, आयन मंडल की सबसे निचली परत है, जो आयनोस्फीयर हमारा अस्सी से तीन सौ छः सौ चालीस तक विस्तृत है। उसमें सबसे निचली परत जो है आयनोस्फीयर के, आयनोस्फीयर की डी लेयर कहलाती है और ये अस्सी से छियानवे किलोमीटर तक विस्तृत है। इसको आप याद रखना कि ये कहाँ अस्सी से छियानवे किलोमीटर तक विस्तृत है। इस परत से रेडियो की लंबी, यानी जो लंबी वेव्स हैं वो, और निम्न आवृत्ति वाली तरंगों का परावर्तन होता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रेडियो वेव्स की जो लो फ्रिक्वेंसी वाली तरंगें हैं वो जो है किस मंडल से परावर्तित होती हैं, तो डी लेयर से परावर्तित होती हैं। इसके अलावा जितनी भी यहाँ पर रेडियो वेव्स भेजी जाएंगी उनका ये अवशोषण कर लेगा, बाकी का परावर्तन करेगा निम्न लो फ्रिक्वेंसी वाली। इसकी एक विशेषता है ये। तो हमें लो फ्रिक्वेंसी के परावर्तन का यूज करना है तो हम क्या करेंगे, डी लेयर का प्रयोग करेंगे। डी लेयर में कोई भी अपना यंत्र लगाएंगे। आगे यह परत छियानवे किलोमीटर से एक सौ चौरान, चौरा, वन फोर्टी फोर, एक सौ चवालीस किलोमीटर तक विस्तारित है, ई लेयर। इस परत से रेडियो की मध्य तरंगें परावर्तित होती हैं। रेडियो वेव्स की जो मिड रेंज वाली तरंगें हैं वो परावर्तित होती हैं, बाकी का सब जो है क्या है, ये अवशोषित कर लेती है। इसी परत में उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश तथा दक्षिणी ध्रुवीय प्रकाश, इसको अरोरा, आपने अगर नाम सुना होगा अरोरा बोरियोलिस, एक शब्द आता है अरोरा ऑस्ट्रेलिस। देखिए अरोरा का मतलब होता है प्रकाश, क्या होता है प्रकाश। बोरियोलिस बेरियल प्रकार के जो वन हैं वो हमारे उत्तरी ध्रुव पर पाए जाते हैं, उससे इसका नाम लिया गया बोरियोलिस। तो प्रकाश कैसा, उत्तरी ध्रुव, तो इसको कहा जाता है उत्तरी ध्रुव प्रकाश, अरोरा बोरियोलिस, उत्तरी ध्रुव प्रकाश। ऑस्ट्रेलिया से ऑस्ट्रेलिस लिया, ये दक्षिण में है, और ये प्रकाश तो क्या कहेंगे इसको, दक्षिणी ध्रुव प्रकाश। इनकी घटनाएं जो हैं आयनोस्फीयर में मिलती हैं और आयनोस्फीयर के भी ई लेयर में मिलती है। ये महत्वपूर्ण है। अगर आपसे कोई पूछे कि भैया अरोरा बोरियोलिस और अरोरा ऑस्ट्रेलिस, जिसको हम उत्तरी ध्रुवीय प्रकाशपुंज, दक्षिण ध्रुवीय प्रकाशपुंज कहते हैं, वो वायुमंडल के किस लेयर में मिलता है? तो पहला जवाब देना भैया वो आयनोस्फीयर में मिलेगा। आयनोस्फीयर का ये या थर्मोस्फीयर का ये वहाँ मिलेगा। आयनोस्फीयर के भी ई लेयर में ये मिलता है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा, ये बड़ी अच्छी घटना है, ये देखने को कभी मिले आप तो देखिएगा, ये प्रकाश पुंज की तरह टूटते हुए दिखाई देते हैं। आगे एफ लेयर, एफ लेयर क्या है भैया? 144 से 360 किलोमीटर तक विस्तारित है। इस परत से रेडियो की लघु तरंगें परावर्तित होती हैं। रेडियो वेव्स की जो शॉर्ट वेव्स हैं, यानी कि जो लघु तरंगें हैं वो यहाँ से परावर्तित होती हैं, बाकी का ये अवशोषण कर लेता है। एफ लेयर इसको कहा जाता है। ठीक है, अब देखिए आयनोस्फीयर में ही, आयनोस्फीयर यानी आयन मंडल में ही देखिए क्या है, हमारे जितने भी जो लोअर अर्थ ऑर्बिट वाले जो सैटेलाइट हैं वो सारे लगते हैं। क्या? लोअर अर्थ ऑर्बिट वाले, लघु पृथ्वी कक्षा वाले जो होते हैं वो सारे क्या हैं, सैटेलाइट लगते हैं। तो यहाँ सैटेलाइट भी लगेंगे। International space station, international space station जो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष है स्टेशन है, वो भी इसी आयनोस्फीयर में लगा हुआ है। इस बात को भी आपको देखना है। इसके अलावा जितनी भी रेडियो तरंगें, रेडियो वेव्स या रेडियो संचार या दूर संचार के लिए हम बात करते हैं, वो सारे सैटेलाइट भी यहाँ पर ही लगाए जाते हैं। जो दीर्घवृत्तीय कक्षा के सैटेलाइट लगाने की बात आती है वो आयनोस्फीयर से आगे जो है एक्सोस्फीयर उसमें लगते हैं। लेकिन जो सैटेलाइट लोअर अर्थ ऑर्बिट में है, लोअर अर्थ ऑर्बिट वाले जितने भी सैटेलाइट हैं वो कहाँ हैं, यहीं लगाए जाएंगे। तो इस बात को भी आप ध्यान रखना। चलिए जी लेयर, जी लेयर भी आयनोस्फीयर वाली है और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये आयन मंडल की सबसे ऊपरी परत है। जी लेयर क्या है? आयन मंडल की सबसे ऊपरी परत। सभी प्रकार की रेडियो तरंगें परावर्तित यहीं से होती हैं। इस परत की उत्पत्ति नाइट्रोजन के परमाणुओं पर पराबैंगनी फोटॉन्स की जो प्रक्रिया होती है उसके आधार पर होती है। तो यहाँ पर जो कॉस्मिक रेज आ रही हैं उनके माध्यम से जो नोट, ना, नाइट्रोजन के जो परमाणु हैं और जो पराबैंगनी फोटॉन्स हैं उनकी आपस की क्रिया के माध्यम से क्या है, जी लेयर की उत्पत्ति होती है और आयनोस्फीयर की ये सबसे ऊपरी परत है। ठीक है।
अब देखिए जो आयनोस्फीयर मैं अभी आपको करा रहा था, ये ये साले सब जो हैं, ये सारे आयनोस्फीयर में ही लगते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब चलते हैं हम आयनोस्फीयर के बाद बाह्य मंडल, जिसको हम एक्सोस्फीयर कहते हैं। एक्सोस्फीयर आयनोस्फीयर के आगे विस्तृत दस हजार किलोमीटर तक का क्षेत्र है। कई लोग इसे कहते हैं कि आयनोस्फीयर के आगे अनंत तक का क्षेत्र जो है इसका कहलाता है, बिल्कुल नहीं। उसका रीजन ये है कि जब हम वायुमंडल की बात करते हैं तो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण जहाँ तक यूज होगा वहाँ तक वायुमंडल रहेगा, ठीक है ना। तो बाह्यमंडल जो है दस हजार किलोमीटर तक विस्तृत है, जहाँ पर पृथ्वी पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बहुत ही कम क्षीण मात्रा में रहता है, तो बाह्यमंडल इसको कहा जाता है। सॉरी, एक हज़ार किलोमीटर तक का यहाँ पे है, तो एक हज़ार किलोमीटर तक का जो एरिया है वो यहाँ पर शामिल होता है। उसके बाद का एरिया अंतरिक्ष के रूप में शामिल हम करते हैं। यहाँ पर मुख्यतः हाइड्रोजन तथा हीलियम गैसों का सांद्रण पाया जाता है। हाइड्रोजन और हीलियम गैसें यहाँ पर बड़ी मात्रा में मिलती हैं। जो बाह्यमंडल है, बाह्यमंडल में जो है जितने भी सैटेलाइट कौन से जो दीर्घवृत्तीय कक्षा वाले होते हैं, कौन से दीर्घवृत्तीय कक्षा वाले जितने भी सैटेलाइट होंगे वो यहाँ पर छोड़े जाएंगे। बाकी के लघुवृत्तीय कक्षा वाले आयनोस्फीयर या थर्मोस्फीयर में छोड़े जाएंगे। तो इसकी ऊंचाई की बात अगर हम करें तो ये तीन छः सौ चालीस से एक हज़ार, ठीक है ना। तो ये एक हज़ार है, इसको ध्यान रखना आप। यहाँ तक ये विस्तृत है। तो आशा कर रहा हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही हों कि हमें कहाँ पर फोकस करना है और कहाँ पर चीज़ों को छोड़ना है। जो बाह्यमंडल है यहाँ पर जो है मैग्नेटोस्फीयर भी इसको कहा जाता है। चुंबकीय जो प्रभाव है वो सबसे ज़्यादा यहाँ होता है। आयनोस्फीयर में भी विद्युत चुंबकीय प्रभाव मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा यहाँ मिलता है, इसीलिए इसका नाम अल, अगल जो अलग से इसको एक और नए नाम से जाना जाता है मैग्नेटोस्फीयर, चुंबकीय मंडल के रूप में भी इसको देखा जाता है। तो बाह्य मंडल की एक विशेषता ये भी है, इसको आपको याद रखना है। तो आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर अभी हमने जितनी भी परतें पढ़ी उनके टेम्परेचर के जोन को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये ऊंचाई बनाई है, जैसे मान लीजिए अब बीस किलोमीटर, चालीस, अस्सी।
100, 120, यानी कि ये किलोमीटर को दर्शा रहा है, ये टेम्परेचर को दर्शा रहा है। जब हम पृथ्वी से चलते हैं और ऊपर की तरफ चलते हैं क्षोभ सीमा तक, तो क्षोभ सीमा तक लगभग माइनस में टेम्परेचर हमारा पहुंच जाता है। जब ये माइनस में टेम्परेचर पहुंच जाता है उसके बाद एक स्टेज आती है जहां पर टेम्परेचर शांत रहता है। ये वाला एरिया जो है ये क्षोभ मंडल कहलाता है। इसके ऊपर यहाँ तक ये क्षोभ सीमा है। क्षोभ सीमा के बाद तापमान में वृद्धि होती है। तापमान में वृद्धि होते हुए ये जीरो डिग्री तक पहुंचती है ऐसे, और उसके बाद फिर यहाँ पर जो है एक पॉज आता है जिसको स्ट्रेटोपॉज यानी समताप मंडल का। उसके बाद फिर मीजोस्फीयर में क्या है, तापमान कम होने लगता है और ये माइनस में पहुंच जाता है। उसके बाद आगे टेम्परेचर लगातार बढ़ता जाता है। तो इस तरीके से अगर हम ये देखें कि जो ये वाला एरिया है, ये वाला क्या है, क्षोभ सीमा कहलाएगी, क्षोभ सीमा। इसमें टेम्परेचर सेम रहेगा, यहाँ तक ये टेम्परेचर है तो ये क्षोभ मंडल कहलाएगा, क्षोभ मंडल। इसके बाद अगर देखें तो ये समताप मंडल कहलाएगा यहाँ तक, और ये समताप मंडल की सीमा होगी ऊपर, ऊपर फिर यहाँ पर मध्य मंडल। तो इस तरीके से भी आपको जो है देखना है इसको। वैसे ये क्वेश्चन में पूछा नहीं जाएगा लेकिन मेंस में आपके काम आता है, है ना। समताप सीमा होगी ये, और ये समताप मंडल, इसके ऊपर ये आयन मंडल कहलाएगा, और उसके ऊपर एक्सोस्फीयर जो काफ़ी 1000 किलोमीटर तक फैला हुआ है। तो इस तरीके से आप जब पढ़ेंगे तो चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आएंगी कि हमें upsc के पैटर्न से कैसे पढ़ना है। चलिए कुछ चीज़ें हैं जो हम अपने यहाँ पर लागू कर रहे हैं और उनको आपको फॉलो भी कर लेना चाहिए। अभिव्यक्ति ias सर की तरफ से हैं, उनको आप एक बार देख लीजिए। ये हम कल पढ़ेंगे, बहुत लंबी क्लास नहीं होनी चाहिए। पहली बात तो ये एक वेबसाइट आपको दी गई है जहाँ पर आप लाइव क्लासेस भी ले सकते हैं, और इस वेबसाइट को sunil abhivyakti dot graphy dot com, इसको आप नोट कर लीजिए, जहां पर आप अपन, हमारी वेबसाइट से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो जिसमें आपको दिक्कत आ रही हो, जहां भी समझ में प्रॉब्लम हो, या फिर upsc की प्री मेंस, इसके साथ ही जो upsc की तैयारी के साथ साथ नेट जेआरएफ या अदर स्टेट की जो तैयारी करनी है उस संदर्भ में इस नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इस वेबसाइट को आप भी विजिट कर सकते हैं।
आगे है, इस वेबसाइट में हमारे पास जो बैच हैं, इस मेंबरशिप को आप ले सकते हैं। जीएस फाउंडेशन के कोर्स हैं, इस जीएस फाउंडेशन के कोर्स में बहुत अच्छी आपको छूट भी मिलेगी और सर का गाइडेंस आपके साथ हमेशा रहेगा। और इन कोर्सेज को अगर जब साथ लेते हैं तो ये आपको मिलेगा। अगर अलग से आप यूजीसी नेट जेआरएफ के लिए कर रहे हैं तो बहुत अच्छी टीम नेट जेआरएफ के लिए भी हमारे पास उपलब्ध है, इस पे आप जो है विजिट कर सकते हैं। और जो पिछला नंबर आपको दिया गया है, कोई भी क्वेरी हो इस नंबर पे आप क्या है क्वेश्चन अपने पूछ सकते हैं। और अभिव्यक्ति ias के साथ आप जुड़िए और अपनी तैयारी को एक ऐसी तैयारी के रूप में जोड़िए जिसमें आप जो वैकेंसी इस बार दिखाई दे रही है ना, उसमें एक सीट आपकी पक्की हो। और विश्वास करिए जीवन में आपके लिए इससे बड़ा मौका नहीं आएगा। अब एक बार ही मौका भगवान देता है, उस मौके को भुना लीजिए। उसके अलावा कोई भी रेगुलर अपडेट वगैरह, पीडीएफ हैं, कोर्सेज, उनके बारे में जानकारी लेनी है, सर का एक ये पब्लिक चैनल है, इसको भी आप जो है विजिट कर सकते हैं, ठीक है। और टेलीग्राम का ये लिंक आपके लिए दिया गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो नंबर है उससे आप कांटेक्ट करिए, आपको सारी चीज़ें वहाँ से भी प्रोवाइड हो जाएंगी। तो इस तरीके से आशा कर रहा हूँ आपको जो वायुमंडल की मुख्य मुख्य बातें हैं वो समझ में आई होंगी। और हमारी इस कोचिंग की जो भी टीम है आपको अलग-अलग सब्जेक्ट के माध्यम से मिलेगी और बहुत ही एक्सपर्ट जिनको काफ़ी अनुभव है इस क्षेत्र का, वो आपके साथ जुड़ेंगे। तो इसी आशा के साथ कि आप इस बार जो है प्री ज़रूर निकालेंगे और मेंस और इंटरव्यू की गारंटी तो फिर सुनील सर की है ही, और उसमें आप बिल्कुल जुड़े रहिए। धन्यवाद।